Hello students, good morning. Dear students, today I am going to teach you good manners. So take out your book and open page number 4. सबसे पहले देखिए क्या दिया है, प्लीज़ हैव ब्रेकफास्ट। ठीक है, अभी हम जब किसी से नाश्ता करने बोलेंगे तो हम कैसे बोलेंगे? हर मतलब कोई भी जब हम वर्ड्स बोलते हैं English में या कोई भी सेंटेंस बोलते हैं तो उसको बोलने का एक मैनर होता है ना। तो गुड मैनर क्या है, मतलब नाश्ता कर लो, ऐसे नहीं बोलते ना, या फिर हैव ब्रेकफास्ट, हम लोग उसमें प्लीज़ लगाते हैं। ठीक है, क्या लगाते हैं? प्लीज़ लगाते हैं। मतलब कि if you want to take something from someone और ask something you should use, मतलब कि अगर आप किसी से कुछ लेना चाहते हो या फिर उससे कुछ पूछना चाहते हो या फिर उसे कुछ देना चाहते हो, खिलाना चाहते हो, तो आप प्लीज़ वर्ड का यूज़ करेंगे। किसका यूज़ करेंगे? प्लीज़ वर्ड का यूज़ करेंगे। जैसे यहाँ पे प्लीज़ हैव ब्रेकफास्ट, कृपया नाश्ता कर लें। ठीक है, उसके बाद दूसरा है thank you. हम thank you का यूज़ कब करते हैं? If someone has done your work, अगर किसी ने मतलब हमारा कुछ काम किया है, और you have taking something from someone, या फिर हम किसी से कुछ ले रहे हैं, and when we are returning that thing, जब हम उस चीज़ को वापस कर रहे हैं, then we must be use thank. तो हमें क्या यूज़ करना चाहिए? Thanks या thank you का यूज़ करना चाहिए। ठीक है, फिर तीसरा I am sorry. हम सॉरी का यूज़ कब करते हैं? These words are use when we are talking with someone on the phone और face to face and he is saying something but we can not find his voice और वर्ड्स। तो हम लोग क्या कहेंगे, मतलब कि जब हम किसी से कुछ बात कर रहे होते हैं फ़ोन पे या फिर फेस टू फेस, अगर हम उसकी बात को सुन नहीं पा रहे हैं, ठीक है, तो हम दोबारा बोलने के लिए उससे क्या बोलेंगे? सॉरी। ठीक है, या फिर हम किसी को जब अनजाने जाने अनजाने में चोट पहुंचा देते हैं या हमारी वजह से कोई हर्ट हो जाता है, हमसे कोई मिस्टेक हो जाती है, तब हम उनसे क्या बोलते हैं? I am sorry. ठीक है, फिर उसके बाद है गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग का यूज़ कब हम करते हैं? When we meet someone we greet a wish to say good morning. मतलब जब हम किसी से मिलते हैं तो उसे ग्रीट करते, विश करते हैं। कैसे? जैसे हम ऐसे हिंदी में या उर्दू में ऐसे सलाम करते हैं ना, जब हम किसी से मिलते हैं अस्सलाम वालेकुम, तो English में हम टाइम के मुताबिक, यानी नून है, आफ्टरनून है तो हम बोलेंगे गुड आफ्टरनून, मॉर्निंग है तो हम बोलेंगे गुड मॉर्निंग, इवनिंग है तो गुड इवनिंग। ठीक है, तो English में हम ऐसे विश करते हैं। फिर उसके बाद है मे आई हेल्प you. इसका यूज़ हम कब करते हैं? When we want to help someone we will always say may I help you. मतलब जब हम किसी की मदद करना चाहते हैं, कोई कुछ काम कर रहा है उसमें हम मदद करना चाहते हैं उसकी, तो हम कैसे बोलेंगे? हम English में बोलेंगे मे आई हेल्प you. ठीक है, बाय बाय। बाय बाय का यूज़ हम कब करेंगे?
If you say bye bye you mean farewell और सो लॉन्ग मतलब कि जब हम किसी को बाय बाय बोलते हैं तो इसका मतलब क्या होता है कि हम उसे बहुत देर तक के लिए विदा करते हैं, विदाई लेते हैं, ठीक है। In other words bye bye is a shorter way to say good bye मतलब कि अगर दूसरे लफ्ज़ों में बोले तो बाय गुड बाय का शॉर्टर वर्ड है, छोटा लफ्ज़ है मतलब गुड बाय को हम शॉर्ट करके बाय बोलते हैं। फिर उसके बाद हेलो है, हेलो हम कब बोलते हैं? We will say hello to someone whom we are meeting for the first time. हम हेलो का यूज़ कब करते हैं? जब हम किसी से फर्स्ट टाइम मिलते हैं, ठीक है। ये दो तरह का होता है, हेलो और हाय, ठीक है, दो तरह का होता है ना। हम हाय उन लोगों से बोलते हैं जिन्हें हम जानते हैं, जैसे हमारे फ्रेंड्स हो गए, हमारे रिलेटिव हो गए, हमारी फैमिली हो गई। और हेलो हम उससे बोलते हैं जिससे हम फर्स्ट टाइम मिलते हैं, ठीक है। ये एक्सक्यूज़ मी बचा है। एक्सक्यूज़ मी हम कब बोलते हैं? If you are sitting in a meeting and you have to get out of the place for a few moments for some work, then you you will say in Hindi that I come now. तो आप मतलब कि जब हम किसी मीटिंग में रहते हैं या फिर क्लास में रहते हैं और हमें थोड़ी देर के लिए या कुछ टाइम के लिए वहाँ से बाहर निकलना है, ठीक है, तो हम उस टाइम हिंदी में कैसे बोलते हैं? मैं अभी आती हूँ। लेकिन इंग्लिश में हम कैसे बोलेंगे? एक्सक्यूज़ मी। कैसे बोलेंगे? एक्सक्यूज़ मी, ठीक है। तो ये कुछ गुड मैनर्स है, मतलब हम ऐसे तो बिना बोले भी निकल जाते हैं, लेकिन अगर हमें गुड मैनर्स बोल मतलब सीखना है और हमें अच्छे बच्चों में शामिल होना है तो हमें ये सब फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है बच्चों। तो आप लोग को समझ में आ गया, अभी आप लोग इसे फॉलो करिएगा, ठीक है। यानी जब आप किसी से कुछ खाने बोलेंगे या फिर कुछ भी देंगे तो ऐसे प्लीज़ वर्ड का यूज़ करेंगे, ठीक है। और अगर आपको कोई कुछ देता है तो आप क्या बोलेंगे? Thank you. जैसे अगर कोई आपको क्लास में पेंसिल देता है, बुक देता है, तो आप क्या बोलेंगे? Thank you बोलेंगे। मैम अगर आपकी बुक वापस करती हैं चेक करने के बाद तो आप क्या बोलेंगे? Thank you. I am sorry किसे बोलेंगे? अगर आपकी वजह से क्लास में किसी को चोट लग गई, कोई हर्ट हो गया, तो आप बोलेंगे I am sorry. Good morning कब बोलेंगे? आप जब किसी से मिलते हैं, अपने फ्रेंड्स से मिलते हैं, अपनी अम्मी से मिलते हैं, अब्बू से मिलते हैं, एक टीचर से मिलते हैं स्कूल में, ठीक है, तो जिससे मिलेंगे आप बोलेंगे गुड मॉर्निंग। एक्सक्यूज़ मी कब बोलेंगे आप? जब आपको किसी से बात करना हो, आपको किसी को बीच में टोकना है या फिर वहाँ से उठ के जाना है तो आप एक्सक्यूज़ मी बोलेंगे। मे I help you कब बोलेंगे? जब आप किसी की कुछ मदद करना चाहते हैं, ठीक है। जैसे आप किसी की कुछ मदद करना चाहते हैं तो हिंदी में बोलते हैं ना, मैं आई मैं क्या मैं आपकी मदद करूँ, या बोलते हैं मैं ये कर दूँ, तो ऐसे इंग्लिश में हम बोलेंगे मे I help you, ठीक है। बाय बाय जब हम किसी से विदा होते हैं, जब हम किसी से दूर जाते हैं थोड़ी देर के लिए, इसे जैसे हम मॉर्निंग में स्कूल जाते हैं ना, हम्म, तो घर से निकलते टाइम हम अपने मम्मी पापा जो भी उनको अल्लाह हाफिज़ बोलते हैं, सलाम करते हैं, तो English में कैसे बोलते हैं? बाय बाय, ठीक है, बाय बाय ऐसे बोलते हैं ना। और हेलो हम अपने जब हम किसी से फर्स्ट टाइम मिलते हैं तो उससे बोलते हैं हम हेलो, ठीक है। तो आप लोग इसे खूब अच्छे से लर्न करिए। लर्न करने के बाद मुझे वॉइस रिकॉर्डिंग में सेंड करिए, ठीक है। और इसको फॉलो भी करना, आपको सिर्फ लर्न करके नहीं रखना, इसको फॉलो भी करना है। मतलब कि आप जब भी किसी से कहीं मिलेंगे या जब जब ये वर्ड का यूज़ करना है तो वहाँ आप इसका यूज़ करेंगे। ओके, अल्लाह हाफिज़।